हेलो एब्रिवन आज हम मेथ मेजिक पढ़ेंगे स्टान्डर्ड फोर्थ चेप्टर नमबर एलेवन टेबल्स एंड सेर्ज चिल्डन प्रिवियस वीडियो में ट्राइ डुइंग देज टोपिक में ओप्शन एज तक लण किया था आज आगे लण करेंगे मीरा ने टोहंडर्ड फोर केंडल से वो मार्केट में सेल कनने के लिए बनाई थी सी मेक्स पेकट्स ओप सिक्स मीरा है उसने अरिक बोक्स में सिक्स सिक्स केंडल से वो पेक की थी How many packets will see make उसने एसे 6, 6 candles के कितने packets है वो बनाए होंगे हमें total number of packets से वो find करने है total number of packets is equal to 204 divided 6 क्या करेंगे 204 divided 6 204 divided 6 यहाँ पर देखो 2, 6 से smaller है इसलिए 2 digits हम एक साथ लेंगे 20 6 के table में as an answer 20 या तो फिर 20 से smaller number आए तब तक चेक करना है 6 बन्सा 6, 6 टूसा 12, 6 थ्रीजा 18 6 फॉर्सा 24, 20 से bigger number हो गया इसलिए कहा तक जाएंगे हम 6 थ्रीजा 18 6 थ्रीजा 18, 20 माइनस 18 करेंगे 2 उपर से कौन सा number हैगा 4 अब 24 6 के table में 24 या तो फिर 24 से smaller number is an answer आए तब तक चेक करेंगे 6 फॉर्सा 24, 24 माइनस 24, 0 does she will make 34 packets कितने packets बनाए होंगे उसने 34 packets है वो बनाए होंगे यहाँ पर दूसरा question है if she packs them in packets of 12 then how many packets will she make अगर वो अर्रेक packets में 12 12 candles है वो पेक करेंगी तब उसने कितने packets से वो बनाए होंगे वो बताना है total 204 candles है एक packet में 12 candles है वो पेक करेंगी तब कितने packets से वो बनाए होंगे वो चेक करेंगे total number of packets is equal to 204 divided 12 204 divided 12 12 के table में यहाँ पर दो डिजिट है यहाँ पर दो डिजिट लेकर चेक करेंगी 12 के table में 20 या तो 20 से smaller number 12 मंज़ा 12 20 माइनस 12 करेंगी क्या आएगा answer 8 उपर से कौन सा number आएगा 4 12 से मंज़ा 84 होता है इसलिए यहाँ पर लिखेंगे 84 84 माइनस 84 जीरो दाज, C will make 17 packets अगर वो अज़ एक packet में 12 12 candles से वो पेक करेंगी मीरा तब वो 204 candle से पेक करनी है तब उसे 17 packets की ज़रूरत होगी नेक्स्ट जे अब हमें बताना है कि हर रो यानि कि हर रेक जो लाइन है उसमें कितने चिल्डन होगी टोटल नंबर ओफ चिल्डन इन इच रो इस एकोल स्टो 161 डिवाइड 7 161 डिवाइड 7 7 के टेबल देखना है यहाँ पर 1 है इसलिए 7 से स्मोलर डिजिट है 1 इसलिए 2 डिजिट एक सास लेंगे 16 7 के टेबल में 16 या तो फिर 16 से स्मोलर डिजिट आए तब तक चेक करना है 7 बन्स है 7, 7 डूज आ 14, 7 थी जा 21 वो डिजिट इसलिए वो 16 से बिगर हो गया इसलिए क्या आएगा 7 डूज आ 14 अब 16 माइनस 14 करेगे क्या आएगा 2 उपर से क्या आएगा 1 यारी कि 21 बनेगा अब देखना है 7 के टेबल में 21 या तो फिर 21 से स्मोलर डूज आए तब तक चेक करेंगे 7 बन्स है 7, 7 डूज आ 14, 7 थी जा 21 इसलिए हम लिखेंगे 7 यहाँ पर 3 और यहाँ पर 21 7 थी जा 21 21 माइनस 21, 0 Thus, there are 23 चिल्डन इन इच रो अर्रेक रो में कितने चिल्डन होंगे? 23 चिल्डन होंगे थी जा ख्याँ!